नमस्कार मित्रों, आज हम लोग figure counting के बारे में पढ़ेंगे। देखा जाता है कि आपके मैथमेटिक्स में तीस नंबर में कभी-कभी एक फिगर गिनने के लिए दे दिया जाता है कि उसमें से कितने त्रिभुज होंगे, कितने वर्ग होंगे, कितने आयत होंगे। यह तीन टाइप आपसे पूछा जाता है। तो type one, type two, type three हम लोग क्रमशः पढ़ेंगे। और यह बड़ा छोटा सा क्वेश्चन है और एक नंबर आपको दे के जाता है। तो आज हम लोग पढ़ लेते हैं figure counting. और यह सवाल जो figure counting का है मैक्सिमम परीक्षाओं में पूछा जाता है। आपकी परीक्षा में कभी-कभी एक बार पूछ लेता है एक आध क्वेश्चन, लेकिन अन्य परीक्षाओं में जो है यह अब पूछा जाता है हमेशा figure counting. तो हम लोग आज पढ़ते हैं हम लोग figure counting. Figure counting. अब फिगर माने क्या होता है? चित्र होता है। काउंटिंग माने जो है गिनना होता है। तो हम लोग चित्र गिनेंगे। सवाल कैसे पूछा जाता है हम आपको बता देते हैं। जैसे यहाँ पे प्रश्न दिया रहेगा, प्रश्न है कि निम्नलिखित चित्र में वर्गों की संख्या क्या होगी। वर्गों की संख्या ज्ञात करना। पहला सवाल हम लोग ले रहे हैं कि वर्गों की संख्या ज्ञात करना। जैसे कोई भी चित्र दे देता है परीक्षा में अगर वर्ग से संबंधित, तो आप बड़े ही आसानी से लगा सकते हैं। वह परीक्षा में इस तरह से देगा, देखिए एक कोई वर्ग बनाएगा इस तरह से, वह देखने में एकदम वर्ग, वर्ग किसे कहते हैं? जिसकी आमने सामने मतलब चारों भुजाएँ आपस में बराबर होता है, उसे वर्ग कहा जाता है। तो इस तरीके से सवाल दिया रहता है वर्ग का, ऐसे रहता है एक खाना और एक दो तीन हो जाएगा, ऐसे रहता है। तो इसमें पूछ देता है कि बताइए वर्ग क्या है। तो वर्ग जब तभी बन सकता है कि जब इधर तीन हो नीचे तीन हो, या तो इधर चार हो नीचे चार हो, तो यह वर्ग बनते हैं। अर्थात इसमें इस तरह से फिगर बनाया रहेगा कि इसमें देखा कि निम्नलिखित आकृति में वर्गों की संख्या क्या होगी। तो आप सीधे सीधे इसको देखते हैं कि तीन इधर है तीन इधर है, तो यह वर्ग बन रहा होगा और आपसे वर्ग की संख्या पूछेगा तो बड़े ही आसानी से आप इसमें यह कर सकते हैं कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। तो जनरल रूप से अगर इसे देखा जाए तो देखने से तो यही लगता है कि नौ वर्ग होंगे, लेकिन इसमें नौ वर्ग नहीं होता है। और इसे गिनेंगे आप नहीं कि यहाँ पे आप ऐसे चलेंगे सबको जो है गिनने की, एक हो जाएगा दो तीन चार पाँच छः और इसके बाद सात आठ नौ, ऐसे तो ना हुआ। लेकिन अगर आप देखेंगे अगर इसको तो यहाँ से अगर आप जाते हैं ऐसे तो ऐसे ऐसे जाएँगे आप ना, तो नौ एक दस हो जाएगा। फिर यहाँ से ऐसे लेंगे दस एक ग्यारह होगा। फिर इसके बाद यहाँ से करेंगे ग्यारह एक बारह। फिर ऐसे इतना बड़ा परीक्षा में नहीं करना आपको, सीधे सीधे आपके लिए ट्रिक इसका बहुत आसान मैं आपको बता देता हूँ इसका ट्रिक। और वह ट्रिक क्या होगा देखिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इसको लगाते कैसे हैं, बहुत आसानी ढंग से मैं इसको मैं बता दे रहा हूँ किस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे।
ऐसे दिया रहेगा। तो इसमें क्या करना है कि अगर दे देगा कि वर्ग की संख्या बताइए तो इसमें आप नंबरिंग कर लेंगे सीधे सीधे। तो नंबरिंग करेंगे इसमें एक, दो और तीन, बस इसका ही नंबरिंग करना है ऊपर वाले का। और ऊपर वाले का जब नंबरिंग कर लेंगे तो सीधे सीधे इसका आप वर्ग भी लगा दीजिए ऐसे। अब यहाँ पे कहीं अपना लगाने के लिए लगा लीजिए कि एक का स्क्वायर धन दो का स्क्वायर धन तीन का स्क्वायर, एक का एक होता है, दो का चार होता है, तीन का नौ होता है। तो चार एक पाँच नौ कितना हो जाएगा, चौदह। अब देख रहे हैं कि चौदह क्या हो जाएगा यह वर्ग। बड़े ही आसानी से आप लगा सकते हैं इस तरह के वर्गों की संख्या। जब आपसे पूछेगा कि इसमें कितने वर्ग हैं तो एक दो तीन लिख दीजिए और इसके बाद झटके से आप बता सकते हैं कि चौदह वर्ग किस तरह से चौदह वर्ग होगा। मैंने बताया था कि देखिए कैसे चौदह वर्ग होगा, गिन के भी अगर लगाएंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ ठो तो ये हो गया। फिर इसके बाद देखिए यह कितना हो गया दस, फिर इसके बाद यह हो गया ग्यारह, फिर इसके बाद अगर इधर से चलेंगे तो कितना हो जाएगा बारह, फिर इसके बाद इधर से चलेंगे तो तेरह, फिर इसके बाद आप इसके जो बीचों बीच अगर आप ले लेते हैं तो देखिए क्या होगा। अब यह बीचों बीच चलेंगे, ऐसे चलेंगे, अब फिर इधर से जो है आप ऐसे चल देंगे तो यह कुल हो जाएंगे बारह दो चौदह। तो इतना बड़ा आपको नहीं करना है, सीधे सीधे क्या करना है कि एक दो तीन का स्क्वायर करके आप लगा लेंगे। दूसरा सवाल हम लोग इसी तरह से देख लेते हैं। चलिए दूसरा सवाल अक्सर पूछा जाता है, यह सवाल चार वाला पूछा जाता है, यह वाला अक्सर परीक्षाओं में यही सवाल पूछा जाता है, चार वाला ज़्यादा से ज़्यादा पूछा जाता है कि निम्नलिखित चित्र में वर्ग की संख्या क्या होगी, यह वाला। तो मैंने आपको बता दिया कि जब भी वर्ग की संख्या पूछेगा नंबरिंग तुरंत आप लगाइए और इसके बाद तुरंत नंबरिंग लगाने के बाद आप उसका क्या करिए, वर्ग करिए। तो एक का स्क्वायर, दो का, तीन का स्क्वायर और ये हो जाएगा चार का। तो कर लीजिए, एक का स्क्वायर कितना, एक होता है, दो का चार होता है, तीन का नौ होता है, चार का सोलह, और इसके बाद सोलह नौ पच्चीस और चार उनतीस एक तीस हो जाएगा। तो जब चार का पूछे तो यह तीस हो जाएगा, सीधे सीधे तीस वर्ग हो जाएगा। और बहुत ही आसानी से इसको आप लगा सकते हैं कि इसमें वर्गों की संख्या कितना होगी, तीस होगा। यही दोनों आपसे परीक्षा में पूछा जाता है, वर्गों की संख्या तो तीन का पूछ लेगा या तो चार का पूछ लेगा। मान लीजिए कि अगर आपके दिमाग में अगर आ रहा होगा कि चलिए ऐसे एक दो तीन चार है, लेकिन अगर यहाँ पे एक ठो अगर ऐसे रहता तो क्या होता। आपके दिमाग में अगर ऐसे आ जा रहा होगा कि इधर चार हो और इधर नीचे कितना हो, पाँच हो, तब कैसे लगाएंगे। तो इसमें वर्ग नहीं पूछता, इसमें चतुर्भुज पूछता है, अर्थात ऐसे संख्याओं को ज्ञात करना होगा जिसमें चतुर्भुज है। तो हम इसको बताते हैं। चलिए हम लोग अब चतुर्भुज ज्ञात करना सीखेंगे। हम लोग वर्ग तो ज्ञात कर लिए, अब ऐसे हम चतुर्भुज देखेंगे। अब आपसे पूछेगा कि चतुर्भुज क्या हो, इसमें कितने चतुर्भुज हैं, कितने चतुर्भुज हैं।
होंगे। चलिए बनाते हैं हम लोग। इधर मान लीजिए मैंने कितना लिया, चार, एक ले लिया, दो ले लिया, तीन, चार ले लिया, चलिए पाँच मैं इधर कर देता हूँ। अब एक, देखिए यह वर्ग नहीं बनेंगे। अब यहाँ पे क्या है कि एक दो तीन चार पाँच, अब ऐसा नहीं कि पाँच का स्क्वायर कर दिए आंसर आ जाएगा, नहीं, एक दो तीन चार, नीचे चार है। इस तरीके जब सवाल को अगर लगाना होगा तो आप इसमें इस तरह से लगाएंगे कि आप इसका सूत्र क्या होता है, वर्टिकल मतलब कि जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल पंक्ति और स्तंभ होता है तो उस तरह से लगाएंगे इसको। वर्टिकल में से घटा कर दो कर देंगे और फिर हॉरिजॉन्टल जितना रहेगा हॉरिजॉन्टल में से एक घटा के दो कर देंगे। अगर यह वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल अगर आपको नहीं भी मालूम है तो कोई बात नहीं, अगर यह सूत्र नहीं भी ज्ञात है तो आप किस तरीके से लगाएंगे मैं बता दे रहा हूँ। आप ऐसे गिन लीजिए कितनी संख्या है, तो इसकी संख्या गिनेंगे आप इधर से, तो देखिए कितना, एक दो तीन चार और पाँच है, तो पाँच कर लीजिए तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच, पाँच माइनस एक कर लीजिए और बाई टू कर लीजिए। अब खड़ा खड़ा गिन लीजिए कितने हैं, तो खड़ा खड़ा में भी दो तीन और चार हैं, तो कर लीजिए चार, चार माइनस एक हो जाएगा और बाई टू, तो ये हो जाएगा पाँच इंटू चार by two into four into three by two. अब देखिए दो दूना के चार होगा, दो दूना के चार, दो पाँचे दस और दो तिया छः, बराबर कितना हो जाएगा साठ। यह साठ क्या आया है, चतुर्भुज आया है। हमने जो यह निकाला है ना, यह चतुर्भुज निकाले हैं, न कि वर्ग निकाले। यह चतुर्भुज है और कुल चतुर्भुज कितना है साठ। इसमें गिनने की जरूरत नहीं, अगर गिनेंगे अगर आप तो परीक्षा में ज़्यादा समय लगेगा, तो इस तरह से आपको नहीं करना है। हम सीधे सीधे बस ऐसे लगा लेंगे ट्रिक के माध्यम से। तो हमने देखा है वर्ग के बारे में और अभी चतुर्भुज देखे हैं। अगला हमारा देखिए आएगा त्रिभुज गिनना। चलिए त्रिभुज में बड़ा आसान से आप त्रिभुज को भी लगा सकते हैं। तो चलिए हम लोग त्रिभुज देखते हैं। त्रिभुज गिनना आपको परीक्षा में वाला बड़ा इंपॉर्टेंट है, अक्सर आपसे पूछ लेता है त्रिभुज गिनना, तो उसमें यह देता है कि निम्नलिखित आकृति में ज्ञात कीजिए कितने त्रिभुज हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर एक साधारण से सवाल मैं लूँ, आपसे पूछूं कि इस आकृति में कितने त्रिभुज है, तो आप बताएंगे देखकर इसे कि इसमें कितने त्रिभुज हैं, तो यह तो एक त्रिभुज है। लेकिन अगर आपसे पूछा कैसे जाएगा, देखिए मैं शुरुआत करता हूँ यहाँ से ऐसे, तो यह एक को कितने भागों में बांट दिया, दो त्रिभुज। लेकिन अगर आपसे यहाँ पे जब पूछेगा परीक्षा में कि इसमें बताइए कितने त्रिभुज हैं, तो आप ऐसे देख के तो कहेंगे ना कि एक और दो, लेकिन दो त्रिभुज नहीं है, यहाँ पे कितने, तीन त्रिभुज। कैसे तीन त्रिभुज है मैं आपको बता दे रहा हूँ। पहला काम देखिए, एक त्रिभुज मैंने नाम लिया है ए बी सी, एबीसी तो एक त्रिभुज तो पहला जो त्रिभुज है तो तो है ही एबीसी। एबीसी इसका ट्रिक बताएँगे आपको कि यह वाला तो एक है ही है त्रिभुज बड़ा सा, पहले बड़ा सा एबीसी है, दूसरा त्रिभुज मैं निकालूँगा तो देखिए यहाँ से ऐसे निकालूँगा, ऐसे यह वाला, इसको डी कर लीजिए तो हो जाएगा ए डी बी। और तीसरा त्रिभुज की जब बात करेंगे तो यहाँ से ऐसे हो जाएगा ए डी सी। अब तीसरा त्रिभुज होगा ए डी सी। अब कुल मिला के तीन त्रिभुज हैं, लेकिन इस तरह से नहीं लगाते हैं। अब आपको करना क्या होगा लगाते वक्त, देखिए जब आपसे सवाल पूछेगा तो आप ट्रिक से कैसे लगाएँगे। देखिए अगर आपसे पूछा है कि बताइए कितने इसमें त्रिभुज है, तो सीधे सीधे आप इसमें क्या करिए, जब इस तरीके से त्रिभुज पूछता है तो इसका भी आप नंबरिंग करिए, इसका भी आप नंबरिंग करिए और यहाँ पे कर लीजिए वन, यहाँ पे कर लीजिए टू। और त्रिभुज की संख्या पूछा है तो बराबर क्या हो जाएगा, वन प्लस टू बराबर कितना, थ्री। सीधे सीधे आप बता दीजिए ऐसे कि इसको जोड़ दीजिए एक और दो बराबर तीन, या कुल त्रिभुज की संख्या कितना होगी तीन। कभी कभी इस तरह से पूछता है कि बताइए जो है, दूसरा सवाल मैं लेता हूँ यहाँ पे, या पहला सवाल मान लीजिए था, दूसरा सवाल पूछता हूँ कि बताइए कि इसमें त्रिभुज की संख्या कितना, अगर इस तरह से दिया जाए, इस तरीके से दिया जाए तो इसमें त्रिभुज की संख्या कितना है, इसमें त्रिभुज की संख्या अगर आपसे पूछा जाए तो आप गिन लीजिए इसको, एक दो तीन और चार, सीधे सीधे जोड़िए, एक दो तीन तीन छः चार दस, आप सीधे सीधे इसका प्लस कर लीजिए, तीन धन चार बराबर कितना होगा दस। यह कह सकते हैं इसका कि इस त्रिभुज में कुल जो है त्रिभुजों की संख्या कितनी होगी दस। अब दूसरा तरीका इसका जब टाइप टू पूछता है इसका तो कैसे हम लोग लगाते हैं, आइए हम लोग देखते हैं टाइप टू त्रिभुज का। अब जब इसका टाइप टू पूछता है त्रिभुज का तो वह देखिए ऐसे पूछेगा, ऐसे खींच देगा या ऐसे त्रिभुज दिया रहेगा और इसमें क्या करेगा कि ऐसे दे देगा। अब बताइए इसमें कितना त्रिभुज है, तो इसमें भी घबराने की कोई बात नहीं, आपको सीधे सीधे इसमें भी नंबरिंग करना है। और नंबरिंग करके आप इसको लगाएँगे कैसे, इसको कर लीजिए एक दो तीन चार और पाँच। सबसे पहले जोड़िए इसको, एक धन दो धन तीन धन चार धन पाँच, तो कितना हो जाएगा एक धन तीन, एक धन दो तीन, तीन छः चार दस पाँच पंद्रह। पहला काम इसमें पंद्रह कर लीजिए। अब यह देखिए कि इसमें कितनी पट लाइन खींची गई है इस त्रिभुज में, तो एक पट लाइन और इसके बाद दो पट लाइन खींची गई है ना, तो ये आप कर लीजिए पंद्रह धन पंद्रह गुणे दो बराबर कितना तीस। यह तीस कैसे आता है, क्योंकि एक त्रिभुज ऐसे बनेगा, फिर एक, एक त्रिभुज, दो त्रिभुज, तीन चार पाँच छः, पाँच ठो तो बन गया, फिर बड़ा वाला अच्छा त्रिभुज बना। अब इसके बाद यह देखते हैं कि यही अगर त्रिभुज को अगर यहाँ से ऐसे हम ढक कर देखें अगर जितने भी त्रिभुज थे, अगर यहाँ से इसको मान लीजिए मैंने मिटा ही दिया, अगर चलिए देखते हैं इसको मिटा के हम लोग, अगर यहाँ से अगर मिटा देते हैं तो जितना त्रिभुज नीचे था उतना त्रिभुज ऊपर भी था, इसीलिए कह देते हैं दुगना। मैंने दो का क्यों गुणा किया था, इसलिए कि जितने नीचे थे उतने ऊपर हो जाएंगे, तो इसमें तीस त्रिभुज होंगे। आइए हम लोग दूसरा त्रिभुज इस तरह से और प्रैक्टिस कर लेते हैं। जैसे इसका बताइए कितना होगा, इसमें बताइए कितना त्रिभुज होगा इसमें, तो इसका हो जाएगा कितना, इसमें भी नंबरिंग करिए वन टू थ्री और फोर। इसमें इधर से जाइए आप नंबरिंग करते हुए, जब त्रिभुज दिखेगा तो यह हो जाएगा one plus two plus three plus four बराबर कितना हो जाएगा तीन तीन छः और चार दस, यह दस हो जाएगा। अर्थात नीचे कुछ सब त्रिभुज दस हैं और इसके बाद जब ये पाई खींच दिया जाता है तो उतना ही दस त्रिभुज ऊपर, फिर दस त्रिभुज नीचे, फिर दस त्रिभुज नीचे हो जाता है। तो इसको करना क्या है, दस गुणे पट कितने पाई इसमें है, देखिए एक पाई, दो पाई, तीन पाई, तीन का गुणा कर दीजिए, अर्थात दस तिया तीस, क्योंकि इधर से तो दस त्रिभुज हो जाएंगे नीचे से। फिर इसके बाद जब अगर इसको मिटा देंगे, अगर आप क्या हो गया ये, इधर से जब आप मिटा देंगे इसको तो देखते हैं हम लोग इसको ऐसे, इसको मिटा देंगे तो फिर दस आएगा। फिर अगर आप चाहते हैं अगर इसको मिटा देना पूरा पूरा, देखिए इसको मिटा फिर दस आ जाएगा, तो दस दस बीस दस तीस, तो इस तरह से आप कर सकते हैं त्रिभुज ज्ञात करना। त्रिभुज बड़ा आसान था। अब आइए और भी कुछ हम आपको बता देता हूँ। चलिए अगला देखते हैं हम लोग, टाइप थ्री। अब इसमें पहले इसको देख लेते हैं, एक छोटा सा सवाल। जब ऐसे देता है चतुर्भुज में त्रिभुज ज्ञात करना, कि बताइए इसमें कितने त्रिभुज हैं, तो ये तो बड़ा आसान था कि एक और दो त्रिभुज है, लेकिन अगर इसी को अगर ऐसे कर लिया जाए ऐसे, तो बताइए इसमें कितने त्रिभुज हैं अगर इसको ऐसे कर लिया जाए तो ऐसा नहीं होगा कि एक त्रिभुज यहाँ पे होगा ऐसे एक दो तीन और चार, ऐसा नहीं होगा। अब यहाँ पे तो एक है ही है, या दो है, तीन है, चार है, लेकिन देखिए यहाँ से एक देखिए पांचवा भी त्रिभुज निकल के आ रहा है, पांचवा, और इसके बाद छठवां त्रिभुज यहाँ से भी, ये पांचवां त्रिभुज हो गया ऐसे ना, इधर क्या हो गया ये पाँच, तो इधर पूरा का पूरा छः, फिर इसके बाद देखिए यह पूरा का पूरा कितना सात, इधर हो जाएगा जब सातवां त्रिभुज तो इधर कितना हो जाएगा आठवां त्रिभुज। कुल मिला के आठ त्रिभुज है इसमें। लेकिन आप इसे जब लगाएंगे तो किस तरीके से ट्रिक से लगाएंगे मैं आपको बता देता हूँ। चलिए, यह जब पूछेगा कि बताइए कितने त्रिभुज हैं इसमें, तो ऐसे आपका पूछेगा कि बताइए निम्नलिखित में कितने त्रिभुज है, इसमें कितने त्रिभुज है, तो आपको बताना पड़ेगा ऐसे एक दो तीन और चार, ऐसे आप कर लीजिए। चौथा है और चार जब होगा तो चार का सीधे सीधे इसमें कितना होता है, दुगुना होता है, तो आप चार गुणे दो कर लीजिए, आंसर सीधे सीधे आ जाएगा, चार दुना के आठ, इसमें आठ त्रिभुज होंगे। जब वर्ग में त्रिभुज पूछे तो दुगना कर देना चाहिए। अब आइए इसमें पूछता है, अगर ऐसे एक पट लाइन खींच देगा और इसमें पूछ लेगा ऐसे, अब बताइए इसमें कितने त्रिभुज हैं, तो पहले अब मैंने एक बताया था ना, तो आप भी इसको पहले एक लगा लीजिए। तो एक का कितना आठ होगा, क्योंकि आप जान रहे हैं कि एक दो तीन और चार, चार दूना के आठ, इसमें भी आठ हो जाएगा। लेकिन आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा कि जब दो वर्ग एक में आपस में मिलते हैं तो वहाँ पे भी त्रिभुज का निर्माण उनके कटान बिंदु पे होता है, जहाँ पे वापस मिलते हैं। देखिए यहाँ पे मिले हैं ना, तो जहाँ मिलते हैं वो तो दो त्रिभुज का निर्माण होता है, जहाँ पे मिलते हैं एक त्रिभुज बन जाएगा। जैसे देखिए एक त्रिभुज बना है कि नहीं, यहाँ पे बना है, देखिए यह वाला बन गया कि नहीं त्रिभुज, जैसे मैंने इसके साथ साथ में खींच रहा हूँ, देखिए ऐसे जाएंगे, फिर ऐसे देखिए ऐसे मैंने गया ना, ऐसे ऐसे देखिए एक बना था कि नहीं बना था त्रिभुज, एक बना था। फिर देखिए एक ऐसे भी बना है त्रिभुज ना, ऐसे देखिए ये वाला जो सफ़ेद लाइन खींच रहा है, तो देखिए दो त्रिभुज एक्स्ट्रा बनते हैं। तो इसमें कुल त्रिभुज कितने हो जाएंगे, कुल त्रिभुज अगर पूछेगा अगर आपसे आप, तो इसमें बताइए कुल त्रिभुज कितने होंगे, तो आठ धन आठ और दो ठो यह एक त्रिभुज और एक त्रिभुज कितने हो जाएंगे, दो एक्स्ट्रा हो जाएंगे। आठ आठ सोलह, दो कितना हो जाएगा अट्ठारह, तो इसमें कुल हो जाएंगे अट्ठारह त्रिभुज हो जाएंगे। आठ आठ सोलह और दो कितना हो जाएगा अट्ठारह, कुल मिला के इस चित्र में अट्ठारह त्रिभुज हो जाएंगे। अब आइए दूसरा देखते हैं हम लोग, अगर आपसे पूछता है इसमें तो आइए दूसरा देखते हैं। इस तरीके से जब आपसे कभी-कभी पूछ लेता है, चलिए यहाँ पे बड़ा सवाल देखते हैं एक ठो, ऐसे। ऐसे पूछ लेता है, इसमें बताइए कितने त्रिभुज होंगे।
इसमें आपको बताना है कि बताइए कि इसमें कितने त्रिभुज होंगे। तो जब इस तरीके से सवाल आपसे पूछा जाता है इसमें कि कितने त्रिभुज होंगे, तो आप जान चुके हैं इसको कि इसमें कितने होते हैं कि एक, दो, तीन और चार। चार का दुगुना आठ होता है तो इसमें आठ हो जाएगा, इसमें आठ हो जाएगा और इसमें भी आठ हो जाएंगे। तो पूरा टोटल त्रिभुज कितने होते हैं? तो जब टोटल त्रिभुज होगा तो मैंने एक चीज़ आपको बता रखा है कि इनके जो कटान बिंदु जब दो वर्ग आपस में मिलते हैं, जैसे यह देखिए, यह दो वर्ग जब आपस में मिलते हैं तो यहाँ पे भी एक त्रिभुज का निर्माण हो जाता है ऐसे। तो यहाँ पे भी देखिए निर्माण होगा त्रिभुज का। तो चलिए मैं बताता हूँ कहाँ पे हो रहा है। एक यहाँ पे हो रहा है त्रिभुज, एक यहाँ पे हो रहा है। कैसे कि देखिए यह देखिए आ रहा है ऐसे, यहाँ पे जा रहा है ना एक त्रिभुज ऐसे, फिर एक त्रिभुज देखिए ऐसे बना है, दो हुआ त्रिभुज, फिर देखिए ऐसे हुआ है ना, यहाँ से ऐसे गया, फिर यहाँ से जो ऐसे आया है। तो देखिए कितने त्रिभुज हुए, मैंने इसे गोला गोला मैंने कर दिया, चार ठो एक्स्ट्रा हो रहे हैं। तो eight plus eight plus eight plus चार, आठ तरीके चौबीस, चार अट्ठाईस, कुल मिला कितने त्रिभुज हो गए, ये हो जाते हैं अट्ठाईस त्रिभुज। तो जब आप देखते हैं त्रिभुज गिनने में तो इस तरीके से सवाल आपसे काफ़ी ज़्यादा पूछता है कि इसमें बताइए कितने जो है त्रिभुज होंगे। अब आइए कुछ और भी चीज़ देख लेते हैं हम लोग। अब हम लोग ऐसे वृत्त में देखते हैं, ऐसे वृत्त दे देता है दो ठो, ऐसे वृत्त देता है और इसके बाद यहाँ से देता है ऐसे, और स्पर्शी रेखा ऐसे खींची जाती है। तो आपसे सवाल पूछता है, कभी-कभी इसमें भी पूछ लेता है चित्र गिनने में भी, कि ज्ञात कीजिए कि दो वृत्त हैं और दोनों दूर दूर हैं तो इसमें कितनी स्पर्शी रेखा खींची जा सकती हैं। तो जब इसमें स्पर्शी रेखा की बात करता है तो देखिए एक इधर से स्पर्शी रेखा, एक इधर से स्पर्शी रेखा और ऐसे तिर्यक भी स्पर्शी रेखा खींची जाती है, तो चार रेखाएं खींची जा सकती हैं इस वृत्त में, ठीक है। और जब एक दूसरे से जब क्या हो, स्पर्शी हो, स्पर्शी वृत्त में कितनी रेखाएं खींची जा सकती हैं, तो जब स्पर्शी वृत्त हो अगर ऐसे इस तरह से दिया हो तो एक ठो इधर से खींचा जाएगा, एक ठो इधर से। अब इधर से कोई जगह ही नहीं बची खींचने की, तो जब स्पर्श होगा तो वहाँ पे दो खींची जाएंगी वो स्पर्शी रेखा। अब आपसे जो इम्पोर्टेंट और भी एक चीज़ पूछ लेता है, मैं आपको इसी में बता देता हूँ कि एक बिंदु ऐसे दिया जाएगा, कोई एक बिंदु से कितने वृत्त बनाए जा सकते हैं। तो एक बिंदु से कितने वृत्त बनाए जा सकते हैं, तो जब एक अगर सेंटर होगा तो आप चाहे जितने बना सकते हैं, तो इसको आप कर सकते हैं अनंत वृत्त बना सकते हैं, अनंत, इसके कोई सीमा नहीं है, एक बिंदु से अनंत वृत्त खींचे जा सकते हैं। तो इस तरीके से सवाल आप में अक्सर पूछा जाता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसमें देखते हैं इतना इंपॉर्टेंट है कि इसमें से कोई ना कोई एक ठो जरूर आपसे सवाल पूछा जा सकता है, यह आपको जानना चाहिए। फिर आइए हम लोग दूसरा पर चर्चा करते हैं हम लोग।